मित्रो क्यों वाइसा हमारे सास्त्रों में कहा गया है कि कच्छुए को बार बार देखने से धन और उम्र दोनों को प्रिती होती है आईए मित्रों जानने का प्रियास करते हैं अगर जो किसी भी चीज को हम बार-बार देखेंगे चाहिए अगर जो पैसे हम बार-बार देखेंगे तो पैसे का विचार बार-बार आएगा अगर जो हम स्वास्त के बारे में बार-बार सोचेंगे तो हमरा स्वास्त बढ़ेगा इसलिए तो मित्रो भागवान कृष्ण ने गीता में कहा है कि मनुष्य का विचार है उसका सर्जन करता है और इसी बात को भागवान बुद्ध ने कहा है कि मनुष्य जैसा सोचता है वैसा बन जाता है मित्रो देखिए अगर कच्व को बार बार देखेंगे तो कच्वा भगवान विष्णू का प्रतिक है और भगवान विष्णू की पत्नी जी का नाम है मालक्ष्मी जी तो मालक्ष्मी जी अगर जो कच्वा बार बार देखेंगे तो हमारे धन के प्रित्थि और वहीं मित्रो अगर जो देखिए कच्वे का जो उम्र होता है वो 400 साल 200 साल बताया गया है तो जब हम कच्वे को बार बार देखेंगे तो हमारे दिमाग में 400 साल की बार बार आएगी और मालक्षमी का प्रतीक माना गया बगवान विश्णु जी और माता लक्षमी का दोनों का प्रतीक माना गया है तो अगर जो कच्वे को बार बार देखेंगे तो हमारे मन में धन को और विचार बार बार आएगा तो यही कारण है कि अगर जो कच्वे के दे दखाऊ से तो बार-बार धन बहुत सारे दुकानों में तांबे का भी रखते हैं लेकिन कोई भी चीज किसी भी धात का रखेंगे तो क्या है और नजर तो हमारी बार-बार जाएगी तो जब बार-बार जाएगी नजर तो उसके लिए मित्रूद उम्र भी बढ़ेगा और धन भी बढ़ेगा यही कारण है कि सास्त्रों में इस बात को बोला गया है कि कच्वे को बार-बार देखने से धन और उम्र दोनों को फ्रिद्धी होती है यही कारण जुन हरै कि घरों घरों में लोग कच्छवा पालते हैं बहुत सारे लोग और दुकानों में तो आप सकते भी होंगे हर जग तांबे का पीच ल का और तांबे का पीचछ टर खरों दोनों नर्ड और मादा है